मेरे पैरे देश्वाश्यों नमस्कार आज विजया दस्मी यानि दस्मी देश्वाश्यों मेरे पैरे देश्वाश्यों नमस्कार आज विजया दस्मी यानि दस्रे का परव है इस पावन अवसर पर आप सभी को ढेरों शुपकामनाए दसरे का ये पर्व असत्य पर सत्य की जीत का पर्व है लेकिन साथ ही ये एक तरह से संकटों पर धहरे की जीत का पर्व भी है आज आप सभी बहुत संयम के साथ जी रहे हैं मर्यादा में रहकर पर्व त्योहार मना रहे हैं इसलिए जो लड़ाई हम लड़ रहे हैं उसमें जीत भी सुनिस्सित है। पहले दुरगापंडाल में मा के दर्शनों के लिए इतनी भीर जुट जाती थी एकदम मेले जैसा महवल रहता था लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो पाया। पहले दसरे पर भी बड़े बड़े मेले लगते थे लेकिन इस बार उनका स्वरूप भी अलग ही है। राम निला का त्योहार भी उसका बहुत बड़ा आकर्शन था लेकिन उसमें भी कुछ ने कुछ पाबंदिया लगी है। पहले नवरातर पर गुजरात के गरबा की गुंज हर तरफ चाही रहती थी। इस बार बड़े बड़े आयोजन सब बंध है। अभी आगे और भी कई परव आने वाले हैं। अभी ईद है, शरत पुर्णेमा है, भालमी की जैनती है, फिर धनते रस, दिवाली, भाई दूज, छठी महिया की पूजा है, गुरु नानक देवजी की जैनती है। कोरोना के इस संकटकाल में हमें संयम से ही काम लेना है, मर्यादा में ही रहना है। साथियों, जब हम त्योहार की बात करते हैं, तैयारी करते हैं, तो सबसे पहले मन में यही आता है कि बाजार कब जाना है, क्या-क्या खरीदारी करनी है। खास कर बच्चों में तो इसका विशेस उत्सा रहता है कि इस बार त्योहार पर नया क्या मिलने वाला है। त्योहारों की ये उमंग और बाजार की चमक एक दूसरे से जुड़ी हुई है। लेकिन इस बार जब आप खरीदारी करने जाएं तो वोकल्फ और लोकल्फ का अपना संकल्प अवश्य याद रखें। बाजार से सामान खरिदते समय हमें स्थानिय उत्पादों को प्रात्फिक्ता देनी है। साथियों त्योहारों के इस हरसोलास के बीच में लोकडाउन के समय को भी आद करना चाहिए। लोकडाउन में हमने समाज के उन साथियों को और करिब से जाना है जिनके बिना हमारा जीवन बहुत ही मुश्किल हो जाता। सफाई कर्मचारी, घर में काम करने वाले भाई बहन, लोकल सबजी वाले, दूद वाले, सिकुरिटी गार्ड्स इन सबका हमारे जीवन में क्या रोल है हमने अब भली भाती मैसूस किया है। कठीन समय में ये आपके साथ थे, हम सब के साथ थे, अब अपने परवों में, अपनी खुश्यों में भी हमें इनको साथ रखना है, मेरा आगरह है, जैसे भी संबब हो, इने अपनी खुश्यों में जरूर शामिल करिए, परिवार के सदस्य की तरऄ करिए, फिर आप देख आपकी खुशियां कितनी बढ़ जाती हैं साथियों हमें अपने उन जाबाद सैनिकों को भी आद रखना है जो इन त्योहारों में भी सीमाओं पर डटे हैं भारत माता की सेवा और सुरक्षा कर रहे हैं हमें उनको याद करके ही अपने त्योहार मनाने हैं हमें घर में एक दिया भारत माता के इन वीर बेटे बेटियों के सम्मान में भी जलाना है मैं अपने वीर जवानों से भी कहना चाहता हूं कि आप बले ही सिमापर है लेकिन पुरा देश आपके साथ है आपके लिए कामना कर रहा है मैं उन परिवारों के त्याग को भी नमन कर करता हूं जिनके बेटे बेटियां आज सरहत पर है हर वो व्यक्ति जो देश से जुड़ी किसने किसी जिम्मेदारी की वजह से अपने घर पर नहीं है अपने परिवार से दूर है मैं रदय से उसका आभार प्रगर करता हूं मेरे प्यारे देश्वासियों आज जब हम लोकल क में ग्लोबल होने की बहुत बड़ी शक्ति है जैसे एक उधारण है खादी का लंबे समय तक खादी सादगी की पहचान रही है लेकिन हमारी खादी आज इको फ्रेंडली फैब्रीक के रूप में जानी जा रही है स्वास्त के दरस्टी से यह बोडी फ्रेंडली फैब्रीक है औल वेधर फैब्रीक है और आज खादी फैशन स्टेट्मेंट तो बनी ही रही है खादी की पाप्लिारेटी तो बढ़ी रही है साथी दुनिया में कई जगह खादी बनाई भी जा रही है मैक्सिको में एक जगे है ओहा का इस इलाके में कई गाव ऐसे हैं जहां स्थानिय ग्रामीन खादी बुन्ने का काम करते हैं। आज यहां की खादी ओहा का खादी के नाम से प्रसित हो चुकी है। ओहा का में खादी कैसे पहुँची ये भी कम इंट्रेस्टिंग नहीं है। प्रभावित हुए कि वो भारत में बापु के आश्रम आये और बापु के भारे में और गहराई से जाना समझा। तब ब्रावन को एहसास हुआ कि खादी के बले कपड़ा ही नहीं है। बलकि ये तो एक पूरी जीवन पद्धती है। इससे किस तरह से ग्रामीन अर्थेवव स्वस्ता और आत्मनिर्भरता का दर्शन जुड़ा है। ब्रावन इससे बहुत प्रभावित हुए। यहीं से ब्रावन ने ठाना कि वो मेक्सिको में जाकर खादी का काम शुरू करेंगे। उन्होंने मेक्सिको के ओहाका में ग्रामीनों को खादी का काम सिखाया। उन्हे इस वेबसाइट में मार्क ब्राउन का बहुती दिल्चस्प इंटर्वी भी मिलेगा। वे बताते हैं कि शुरू में लोग खादी को लेकर संदेह में थे। परन्तु आखिरकार इसमें लोगों की दिल्चस्प भड़ी और इसका बाजार तयार हो गया। ये कहते हैं ये रामराज्य से जुड़ी बाते हैं। जब आप लोगों की जरुतों को पूरा करते हैं तो फिर लोग भी आप से जुड़ने चले आते हैं। साथियों दिल्ली के कानट प्लेस के खादी स्टोर में इस बार गांधी जन्ती पर एक ही दिन में एक करोड रुपिय से ज़्यादा की खरीदारी हुई। इसी तरह कोरोना के इस समय में खादी के मास्क भी बहुत पपिलर हो रहे हैं। देश भर में कई जगह सेल्फ हेल्फ ग्रुप और दूसरी समस्ताएं खादी के मास्क बना रहे हैं। यूपी में बारा बंकी में एक महला है सुमन देवी जी। सुमन जी ने सेल्फ हेल्फ गुरूप की अपनी साथी महिलाओं के साथ मिलकर खादी मास बनाना शुरू किया, धीरे धीरे उनके साथ अन्य महिलाओं भी जुड़ती चली गई, अब वे सभी मिलकर हजारों खादी मास बना रही है, हमारे लोकल प्रोडक्स की खुबी है कि उ उनके साथ अक्सर एक पूरा दर्शन जुड़ा होता है, मेरे पैरे देशवास्यों, जब हमें अपनी चीजों पर गर्व होता है, तो दुनिया में भी उनके प्रती जिग्या सब बढ़ती है, जैसे हमारे आध्यात्मने, योगने, आयुरुवेद ने, पूरी दुनिया को आकरशित किया है, हमारे कई खेल भी दुनिया को आकरशित कर रहे हैं, आजकल हमारा मलखम भी अनेकों देशों में प्रचलीत हो रहा है, अमेरिका में चिनमय पाटनकर और पग्या पाटनकर ने, जब अपने घर से ही मलखम सिखाना शुरू किया था, तो उन्हें भी अंद प्रिनिंग सेंटर्स चल रहे हैं, बड़ी संख्या में अमेरिका के युवा इससे जुट रहे हैं, मलखम सीख रहे हैं, आज जर्मनी हो, पॉलेंड हो, मलोशिया हो, ऐसे करीब 20 अन्य देशों में भी मलखम खूब पॉपिलर हो रहा है, अब तो इसकी वर्ल्ट चेंपिय की गई है, जिसमें कई देशों के प्रतिभागी हिस्सा लेते हैं, भारत में तो प्राचीन काल्ट से कई ऐसे खेल रहे हैं, जो हमारे भीतर एक असाधरन विकास करते हैं, हमारे माइन बोडी बैलेंस को एक नए आयाम पर ले जाते हैं, लेकिन संभव तहा, नई पीडी के हमारे युवा साथी मलखम से उतना परिचित न हो, आप इसे इंटरनेट पर जरूर सर्च करिए और देखिए, साथियों, हमारे देश में कितनी ही मार्सल आर्ट्स हैं, मैं चाहूंगा कि हमारे युवा साथी इनके बारे में भी जाने, इने सिखे और समय के हिसाब से इनो ही आता है, इसलिए अपने आपको हमेशा चैलेंज करते रहिए, मेरे प्यारे देश्वासियों, कहा जाता है, लर्निंग इस ग्रोइंग, आज मन की बात में मैं आपका परिचाय एक ऐसे व्यक्ति से कराऊंगा, जिसमें एक अनोखा जुनून है, यह जुनून है दुसरों के साथ रीडिंग और लर्निंग की खुश्यों को बातने का, यह है पोन मार्यपन, पोन मार्यपन तमिल नाडु के तुतु कुडी में रहते हैं, तुतु कुडी को पल्सिटी यानि मोत्यों के शहर के रुप में भी जाना जाता है, यह कभी पांडियन सामराज्य का एक महत केंद्र था, यहां रहने वाले मेरे दोस्त, और मार्यपन, हैर कटिंग के पेशे से जुड़े हैं, और एक सेलून चलाते हैं, बर छोटा सा सेलून है, उन्होंने एक अनोखा और प्रेणा दाई काम किया है, अपने सेलून के एक हिस्से को ही पुस्तकालय बना दिया है, य उसके बारे में थोड़ा लित्ता है, तो पोन मार्यपन जी उस ग्राहक को डिस्काउंट देते हैं, है न मेजेदार, आईए, तुतुकुडी चलते हैं, पोन मार्यपन जी से बात करते हैं, पोन मार्यपन जी, वड़कम, नल्लाईर किंगडा, माननीय प्रधान मंत्री जी, नमस्कार! मैं अपनी पड़ाई को आगे बढ़ा न सका, जब मैं पड़े लेके आदमियों को देखता हूं, तब मेरे मन में एक कमी महसूस हो रही थी, इसलिए मेरे मन में ये आया, कि हम क्यों एक पुस्तकाले स्तापित करें, और उसे बहुत से लोबों को ये लाब होगा, यही मेरे प्रेर नाबनी, उंगलक्के येंद पुत्तुहं पिडिकों, येनक्के तिरकुरल रंपिडिकियों, मुझे तिरकुरल बहुत प्रिया है, ओ, उंगके ट्टू पेशियदरी, येनक्क, रोंबा मिगल्ची, नलवार्थुकल, मैं अभी माननिय प्रधान मंत्री जी से बात करते हुए अथि प्रसंदता महसूस कर रहा हूँ, अगेन नलवार्थुकल, नन्रिंगे ये, दानिवाद प्रधान मंत्री जी, तैंक्यो, हमने अभी पौन मारिय प्रधान जी से बात की। देखिए, कैसे वो लोगों के बालों को तो सवारते ही हैं, उन्हें अपना जीवन सवारने का भी आवसर देते हैं। थिरु कुरल की लोगपरियता के बारे में सुनकर बहुत अच्छा लगा। थिरू कुरल के लोगपुरियता के बारे में आप सबने भी सुना आज हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में थिरू कुरल उपलब्द है अगर मौका मिले तो जुरूर पढ़ना चाहिए जीवन के लिए वो एक प्रकार से मार्गदर्शक है साथियों लेकिन आपको यह जानकर खुशी होगी कि पूरे भारत में अनेक लोग हैं जिने ज्ञान के प्रसार से अपार खुशी मिलती है ये वो लोग हैं जो हमेशा इस बात के लिए तकपर रहते हैं कि हर कोई पढ़ने के लिए प्रेरीत हो मद्द प्रदेश के सिंग्रोली की सिक्षिका उशा दुबेजी ने तो स्कूटी को ही मोबाइल लाइबरेरी में बदल दिया है वे प्रती दिन अपने चलते फिरते पुस्तकाले के सार किसी न किसी गाउं में पहुँच जाती है और वहां बच्चों को पढ़ाती है बच्चे उन्हें प्यार से किताबह वाली दीदी कहकर बुलाते है इस साल अगस्त में अरुनाचल पदेश के निर्जूली के रायो विलेज में एक सेल्फ हेल्फ लाइबरेरी बनाई गया है दरसल यहां की मीना गुरुम और दिवां होसाई को जब पता चला गया कि कस्बे में कोई लाइबरेरी नहीं है तो उन्होंने इसकी फंडिंग के लिए हाथ बढ़ाया आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस लाइबरेरी के लिए कोई मेंबर्शिप ही नहीं है कोई भी व्यक्ति दो हफ्ते के लिए किताब ले जा सकता है पढ़ने के बाद उससे वापिस करना होता है यह लाइबरेरी सातों दिन 2400 घंटे खुली रहती है आस पढ़ोस के अभीभावक यह देखकर काफी खुश है तो उनके बच्चे किताब पढ़ने में जुटे हैं खास कर उस समय जब स्कूलों ने भी ओनलाइन क्लासे शुरू कर दी है वहीं चन्डिगर में एक NGO चलाने वाले संदिप कुमार जी ने एक मीनी वैन में मोबाईल लाइबरेरी बनाई है इसके माध्यम से गरीब बच्चों को पढ़ने के लिए मुप्त में बुख्सी दी जाती है इसके साथ ही गुजरात के भावनकर की भी दो संस्ताओं के बारे में जानता हूँ जो बहतरीन कारे कर रही है उनमें से एक है विकास वर्तुल ट्रस्ट ये संस्ता प्रतियोगी परिक्षाओं के तयारी करने वाले विद्यार्थों के लिए बहुत मददगार है ये ट्रस्ट 1975 से काम कर रहा है और ये 5,000 पुस्तकों के साथ 140 से अधिक मेगेजिन उपलब्द कराता है ऐसी एक संस्ता पुस्तक परभ है ये इनोवेटिव प्रोजेक्ट है जो साहितिक पुस्तकों के साथ ही दूसरी किताबे निश्वल के उपलब्द कराते है इस लाइबरेरी में आध्यात्मिक, आवर्वेदिक उपचार और कई अन्य विश्यों से सम्मद्दित पुस्तके भी शामिल है एदि आपको इस तरह की और प्रयासों के बारे में कुछ पता है तो मेरा आग्रह है कि आप उसे सोशल मीडिया पर जरूर साजा करें ये उधारन पुस्तक पढ़ने या पुस्तकाले खोलने तक ही सिमित नहीं है बल्कि यह उस नए भारत की भावना का भी प्रतीख है जिसमें समाज के विकास के लिए हर क्षेत्र और हर तपके के लोग नएने और इनोवेटिव तरीके अपना रहे है गीता में कहा गया है नहीं ज्याने स्रदूशम पवित्र मिह विद्देते अर्थात ज्यान के समाज संसार में कुछ भी पवित्र नहीं है मैं ज्यान का प्रसार करने वाले ऐसे नेक प्रयास करने वाले सभी महनुफाओं का रदय से अभिनंदन करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ ही दिनों बात सरदार वल्लभाय पटेल जी की जन्मजनती 31 अक्तूबर को हम सब राष्ट्री एकता दिवस के तौर पर मनाएंगे मन की बात में पहले भी हमने सरदार पटेल पर विस्तार से बात की है हमने उनके विराड व्यक्तित्व के कई आयामों पर चर्चा की है बहुत कम लोग मिलेंगे जिनके व्यक्तित्व में एक साथ कई सारे तत्म मौझूद हो वैचारी गहराई, नईतिक साहस, राजनितिक विलक्षनता, कृषिक छेत्र का गहरा ज्यान और राष्ट्री एकता के परती समर्पन भाव क्या आप सरदार पटेल के बारे में एक बात जानते हैं जो उनके सेंस अभ हुमर को दर्शाती है जरा उस लोपुरुस की छबी की कलपना कीजिये, जो राजे रजवाणों से बात कर रहे थे, पुझ्य बापु के जन अंदोलन का प्रबंदर कर रहे थे, साथ ही अंग्रेजों से लड़ाई भी लड़ रहे थे और इन सब के बीच भी उनका सेंस अभ हुमर पूरे रंग में होता था बापु ने सरदार पट्रेल के बारे में कहा था उनकी विनोध पुर्ण बाते मुझे इतना हसाती थी, कि हस्ते हस्ते पेट में बल पड़ जाते थे ऐसा दिन में एक बार नहीं, कई कई बार होता था इसमें हमारे लिए भी एक सीख है परिस्तितियां कितने भी वीशम क्यों न हो अपने सेंस अभ हुमर को जिन्दा रखिए यह हमें सहच तो रखेगा ही हम अपनी समच्चा का समाधान भी निकाल पाएंगे सरदार सहाब ने यही तो किया था मेरे प्यारे देशवाशियों सरदार पटेल ने अपना पूरा जीवन देश की एक जूरता के लिए समर्पित कर दिया उन्होंने भारत के जन्मानस को स्वतंतरता अंदोलन से जोड़ा उन्होंना आजारी के साथ किसानों के मुद्दों को जोड़ने का काम किया उन्होंने राजे रजवाणों को हमारे राष्के साथ एक करने का काम किया यह विवीदिता में एकता के मंत्र को हर भारतिये का मन में जगा रहे थे साथियों आज हमें अपनी वानी अपने विहवार अपने कर्म से हर पल उन सब चीजों को आगे बढ़ाना है जो हमें एक करे जो देश के एक भाग में रहने वाले नागरी के मन में दूसरे कौने में रहने वाले नागरी के लिए सहस्ता और अपनत्व का भाव पैदा कर सके हमारे पुर्वजों ने सजियों से यह प्रयास निरंतर किये हैं अब देखिए केरल में जन में पुझ्य आदि संकराचारी जी ने भारत की चारों दिशाओं में चार महत्वपुन मठों के स्थापना की उत्तर में बद्रिकाश्रम पुर्व में पूरी दक्षिन में स्रिंग और पास्ची मेदवारी की उन्होंने श्री नगर की यात्रा भी कि यही काराण है कि वहां एक संकराचारी हील है तिर्थाटन अपने आप में भारत को एक सुत्र में पिर को जोतिर लिंगो और शक्ति पिठों की स्रंकला भारत को एक सुतर में बांगती है। त्रिपूरा से लेकर गुजरात तक, जमु कश्मीर से लेकर तमिल नाडु तक, स्थापित हमारी आस्था के केंद्र हमें एक करते हैं। बक्ति आंदोलन पूरे भारत में एक बड़ा जन आंदोलन बन गया, जिसने हमें बक्ति के माध्यम से एक जूट किया। हमारे नित्ति जीवन में भी ये बाते कैसे घुल गई हैं। जिसमें एकता की ताकत है। प्रतेक अनुस्थान से पहले विभिन नदियों का आभान किया जाता है। इसमें सुदूर उत्तर में स्थित सिंदु नदी से लेकर दक्षिन भारत की जीवन दाइनी कावरी नदी तक शामिल है। अक्षर हमारे हाँ लोग कहते हैं स्नान करते समय पवित्र भाव से एकता का मंत्र ही बोलते हैं। चताब्दी में हमारे देश में डॉक्टर बाबा साब आमवेकर जैसे महान विभूत्या रही। जिन्नों ने हम सभी को समिधान के माध्यम से एक जूट किया। साथियों यूनिटी इस पावर, यूनिटी इस स्ट्रेंथ, यूनिटी इस प्रोग्रेस, यूनिटी इस एमपावर्मेट। वैसे ऐसी ताकते भी मौझूद रही हैं, जो निरंतर हमारे मन में संदह का बीज बोने की कोशिश करते रहते हैं, देश को बाटने का प्रयास करते हैं, देश ने भी हर बार इन बद इरादों का मुहतोर जवाब दिया है। हमें निरंतर अपनी क्रेटिविटी से, प्रेम से, हर पल प्रयास पुर्वग, अपने छोटे से छोटे कामों में एक भारत स्रेष्ट भारत के खुबसुरत रंगों को सामने लाना है, एकता के नए रंग भरने हैं, और हर नागरिक को भरने हैं। इस संदर में मैं आप सबसे एक वेबसाइट देखने का आगरह करता हूं, एकभारत.gov.in इसमें नेशनल इंटिग्रेशन की हमारी मुहिम को आगे बढ़ाने के कही प्रयास दिखाई देंगे। इसका एक दिल्चस्प कॉर्णर है आज का वाक्या। इस सेक्षन में हम हर रोज एक वाक्य को अलग-अलग भासाओं में कैसे बोलते हैं या सिख सकते हैं। आप इस वेबसाइट के लिए कॉंट्रिबूट भी करें। जैसे हर राज्य और संस्कृति में अलग-अलग खानपान होता है। ये वेंजन स्थानिय स्थर के खास इंग्रेडियन्स यानि अनाज और मसालों से बनाये जाते हैं। क्या हमें लोकल फूड की रेसिपी को लोकल इंग्रेडियन्स के नामों के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत वेबसाइट पर सैर कर सकते हैं। यूनिटी और इम्मूनिटी को बढ़ाने के लिए इससे बहतर तरीका और क्या हो सकता है। साथियों इस महिने की 31 तारीक को मुझे केवडिया में एतिहासिक स्टेची ओफ इनिटी पर हो रहे कई कायरेकम में सामिल होने का आउसर मिलेगा। आप लोग भी जुरूर जुडियेगा। मेरे प्यारे देशवासियों, 31 अक्तुबर को हम वालमी की जैनती भी मनाएंगे। मैं महर्ची वालमी की को नमन करता हूँ और इस खास अफसर के लिए देशवासियों को हार्दिक सुबकामना ही देता हूँ। महर्ची वालमिकी के महान विचार करोडों लोगों को प्रेरित करते हैं, शक्ति प्रदान करते हैं, वे लाखों, करोडों, गरीबों और दलीतों के लिए बहुत बड़ी उम्मीद है, उनके भीतर आशा और विश्वास का संचार करते हैं, वो कहते हैं किसी भी मनुष्य की इ असानी से कर सकता है, यह इच्छा शक्ती ही हैं, जो कई युवाओं को असाधन कार करने की ताकत देती हैं, महर्ची वालमिकी ने सकारात्मक सोच पर बल दिया, उनके लिए सेवा और मानुए गरीमा का स्थान सर्वो परी है, महर्ची वालमिकी के आचार, विचार और आद हम महर्ची वालमिकी के प्रती सदैव कुर्तग्य रहेंगे, कि उन्होंने आने वाली पीडियों के मारदर्शन के लिए रामायन जैसे महा ग्रंत की रचना की, 31 अक्तुबर को भारत के पूर्व प्रधान मंतरी श्रीमति इंद्रा घांदी जी को हमने खो दिया, मैं आदर पूर्वक कुन को सरद्धांजली देता हूँ, मेरे पहरे देश्वासियों, आज कश्मीर का पुलवामा पूरे देश को पढ़ाने में महत्पपुन भूमी का निभा रहा है, आज देश भर में बच्चे अपना हुंबर करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो कहीं न कहीं इसक पूरे पीछे पुलवामा के लोगों की कड़ी महनत भी है, कश्मीर घाटी पूरे देश की करीब करीब 90 प्रतिशत पैंसिल स्लेट लकडी की पट्टी की मांग को पुरा करती हैं, और उसमें बहुत बड़ी हिस्सेदारी पुलवामा की है, एक समय में हम लोग विदेशों से पैंसिल के लिए लकडी बंगाते थे, लेकिर अब हमारा पुलवामा इश्क शेत्र से देश को आत्मनिर भर बना रहा है, वास्ताव में पुलवामा के ये पैंसिल स्लेट्स, स्टेट्स के बीच के गैप्स को कम कर रहे हैं, गाटी की चिनार की लकडी में हाई और सौपनेस होती है, जो पैंसिल के निर्मार के लिए उसे सबसे सुटेबल बनाती है, पुलवामा में उख्षू को पैंसिल विलेज के नाम से जाना जाता है, यहाँ पैंसिल स्लेट्स निर्मार की कई इकाईया है जो रोजगार उपलब्द करा रही है, और इनमें काफी संख्या में महिलाएं काम करती है, साथियों पुलवामा की अपनी ये पहचान तब स्थापित हुई है, जब यहाँ के लोगों ने कुछ नया करने की खानी, काम को लेकर रिस्क उठाया, और खुद को उसके प्रति समर्पित कर दिया, ऐसे ही करमत लोगों में से एक है, मंजूर एहमद अलाई, पहले मंजूर भाई लकडी काटने वाले एक सामाने मद्दूर थे, मंजूर भाई कुछ नया करना चाहते थे, ताकि उनके आने वाली पीडियां गरीबी में न जिये, उन्होंने अपनी पुस्तेनी जमिन बेच दी, और एपल भुडन बॉक्स, य पैंसिल निर्माण में पॉपलर वूड यानी चिनार की लकडी का उपयोग शुरू किया गया है, यह जनकरी मिलने के बाद, मंजूर भाई ने अपनी उद्यमिता का परिचे देते हुए, कुछ फेमस पैंसिल मैनुफेक्टरिंग यूनिट्स को पॉपलर वुडन बॉक्स के आपूर्ति शुरू की, मंजूर जी को यह बहुत फायदमन लगा और उनकी आमद ने भी अच्छी खासी बढ़ने लगी, समय के साथ उन्होंने पैंसिल स्लेट मैनुफेक्टरिंग मशिनरी ले ली और उसके बाद उन्होंने देश की बड़ी-बड़ी कंपनियों को पै जरिये समस्त देशवास्यों के और से मैं मंजूर भाई समेथ पुलवामा के महनतकस भाई बहनों को और उनके परिवारवानों को उनकी प्रसौंसा करता हूँ आप सब देश के यंग माइंड्स को सिक्षित करने के लिए अपना बहुमुली योगदान दे रहे हैं मेरे पैरे देशवास्यों लोगडाउन के दोरान टेक्नोलोजी बेज सर्विस डिलिवरी के कई प्रयोग हमारे देश में हुए है और अब ऐसा नहीं रहा कि बहुत बड़ी टेक्नोलोजी और लोजिस्टिक कमपनियां ही यह कर सकती है जारखन में ये काम महिलाओं के सेल्फेल्फ ग्रूप ने करके दिखाया है इन महिलाओं ने किसानों के खेतों से सबजियां और फल लिये और सीधे घरों तक पहुँचाए इन महिलाओं ने आजीवी का फार्म फेश नाम से एक एप बनवाया जिसके जरिये लोग आसाने से सबजियां मंगा सकते थे इस पूरे प्रयाश से किसानों को अपनी सबजियां और फलों के अच्छे दाम मिले और लोगों को भी फ्रेश सबजियां मिलती रही वहाँ आजीवी का Farm Fresh एप का एडिया बहुत पॉपिलर हो रहा है लोगडाउन में इन्होंने पचास लाख रुपिये से भी जादा के फल सब्जियां लोगों तक पहुँचाई है साथ क्यों एगरिकल्चर सेक्टर में नई संभावनाय बनता देब हमारे युवा भी काफी संख्या में इस से जुड़ने लगे हैं मद्यप्रदेश के बढ़वानी में अतूल पाटिदार अपने ख्षेत्र के 4,000 किसानों को डिजिटल रूप से जोड़ चुके हैं ये किसान अतूल पाटिदार के e-platform Farm Card के जरिये खेती के सामान जैसे यानि किसानों को घर तक उनकी जरुवत की चीजे मिल रही हैं इस डिजिटल प्लेटफरम पर आदूनिक क्रशी उपकरणों भी किराये पर मिल जाते हैं लोगडाउन के समय भी इस डिजिटल प्लेटफरम के जरिये किसानों को हजारों पैकेट डिलिवरी किये गए जिसमें कपास और सब्जियों के बीज भी थे, अतुल जी और उनकी टीम किसानों को तक्नीकी रूप से जागरूप कर रही है, ओनलाइन पेमेंट और खरीदारी सिखा रही है, साथियों इन दिनों महराश्टर के एक घटना पर मेरा ध्यान गया, वहाँ एक फार्मर प्रोडूशर कमपनी ने मक्के की खेती करने वाले किसानों से मक्का खरीदा, कमपनी ने किसानों के इस बार मुल्ल के अतिरिक्त बॉनस भी दिया, किसानों को भी एक सुख़द आश्यरिय हुआ, जब उस कमपनी से पूछा, तो उन्होंने कहा, कि भारत स सरकार ने जो नए कृशिक कानून बनाये हैं, अब उसके तहट किसान भारत में कहीं पर भी फसल बेज पा रहे हैं, और उन्होंने अच्छे दाम मिल रहे हैं, इसलिए उन्होंने सोचा, कि इस एक्स्ट्रा प्रोफिट को किसानों के साथ भी बाटना चाहिए, उस पर उनक प्रता चलता है कि नए कृशिक कानून से जमिनी स्तर पर किस तरह के बढ़ला किसानों के पक्षमे आने की संभावनाएं भरी पड़ी हैं, मेरे पैरे देश्वासियों, आज मन की बात में देश्वासियों की असाधर उपलब्यां, हमारे देश, हमारी संस्कृति के अलग- अगर आप भी ऐसे लोगों को जानते हो, तो उनके बारे में बात कीजिए, लिखिए और उनकी सफ़लताओं को शेर कीजिए, आने वाले त्योहारों की आपको और आपके पुरे परिवार को बहुत-बहुत बधाई, लेकिन एक बात याद रखिए, और त्योहारों में जर अगले मैंने फिर आपसे मन की बात होगी, बहुत-बहुत धन्यवाद